आज मैं आपके साथ एवियो शेयर करूंगी इनलाइफ की क्रीम का इस इनलाइफ साफरिन क्रीम इसका प्राइस है 1.99 रुपीज और इसकी क्वांसिटी है 100 ड्रम्स अंदर से कुछ यह टब ऐसा दिखता है देखिए हमें किता साथा यूज कर लिया है थोड़ी सी रह गई है यह लाइट लाइट पिंक क्रीम है तो अब को पता चलेगा कि क्रीमिश लाइट पिंक क्रीम है फ्रेइं सूपर्ब है मतलब ऐसा लगता है जैसे वाकि आपने किसी केसर की डब भी खोल ली हो पहले आपके साथ शेयर करूंगे कि मुझे क्या अच्छा लगा and then क्या अच्छा नहीं लगा क्या बेटर हो सकता था इस क्रीम में सब्सक्राइब को लिजी अगर आप नहीं है मेरे चानल पर और अगर आप पुरानी है welcome back and thank you for being there always okay let's start the review क्या अच्छा लगा बहुत जादा चांसे होते हैं कि अपने ट्रावल बैग में रखेंगे हां बैग में भी तो खुल जाएगी लेकिन ये क्रीम पिल्कुल भी लिक नहीं होती है तो आप इसी एजी कहीं भी कर सकते है प्राइस रेंज एफोरिबल में आता है बहुत ही माइल्ड ये फेरी सूधिंग अब क्या अच्छा नहीं लगा अच्छी ये क्रीम ड्राय स्किन वालों के लिए है ओली स्किन वालों के लिए नहीं है सिंस मेरी ओली स्किन है तो मैं क्या करती हूं मैं इसे I use this cream as a night cream क्योंकि एफेक्ट बहुत अच्छा देरी स्किन पे it's making my my skin really soft and वो जो भी pollution के वज़े से damage हो जाता है उसे recover repair कर देती है लेकिन मैं से दिन में नहीं लगा सकती क्योंकि it gives very oily effect लेकिन इनके dry skin है उनकी skin इतनी अच्छी हो जाती है लेकि मैं husband has a dry skin my mother has a dry skin तो मैं उनके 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 एक्स्पेडिमेंट करती हूं जो भी dry skin वाला काम होता है मैं सब उन पे चहरे पे लगा कर देखती हूं तो उन पे बहुत सूट करी है दिन में भी they get a very glowy very natural effect but oily skin मेरी है तो बहुत तेज दिल आजाता है दिन में तो मैं आपको यही suggest करूंगे कि if you have a dry skin use it anytime but if you have oily skin आप सिर्फ इसे as a night cream यूज करी अधरवाइस थोड़ा चिपचिपपा ना सकता है तो let me know अगर आप यह cream यूज कर रहे है या आप in life की और कौन सी cream यूज कर रहे है या in life की product अगर if you have ever used या whatever questions you want to ask आप comment section में बता सकते हैं till next time take care bye bye